हेलो एवरीवन, मैं dr Pragti Gupta और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक paralysis का पेशेंट जो ऑलरेडी सफ़र कर रहा है इस कंडीशन से, जिसे paralysis हो गया है, वो अपने बीपी और शुगर को किस तरीके से कंट्रोल में रख सकता है। बहुत से ऐसे पेशेंट्स हैं जो ऑलरेडी बीपी और शुगर से सफ़र कर रहे होते हैं, क्योंकि paralysis के पीछे कुछ बेसिक कारण है। जिन लोगों को ऑलरेडी High Blood Pressure या डायबिटीज़ से जो सफ़र कर रहे होते हैं, वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं paralysis के stroke के अटैक को लेकर, क्योंकि जितने भी टाइप्स ऑफ हमारे stroke होते हैं, चाहे इस्चेमिक है या आपका हेमरेजिक है, उसके अंदर क्या होता है, ब्रेन के अंदर या तो आपकी कोई वेसल रप्चर हो जाती है या क्लॉट फॉर्मेशन देखने को मिलता है। ज़्यादातर क्लॉट फॉर्मेशन उन पेशेंट्स के अंदर देखने को मिलता है जो पहले से बीपी, शुगर, हाई कोलेस्ट्रॉल से सफ़र कर रहे होते हैं, और हेमरेज का एक बहुत बेसिक कारण है High Blood Pressure. तो जब भी किसी को paralysis हो चुका है, चाहे आप ऑलरेडी सफ़र कर रहे हैं या आप ऑलरेडी बीपी शुगर के पेशेंट हैं, तो हमें किन-किन चीज़ों का खास ध्यान रखना है ताकि हम आगे चलकर दोबारा हमें stroke ना हो। एक बार आप रिकवर हो गए लेकिन stroke बार-बार हो जाता है, उन stroke को बार-बार होने से रोकने के लिए हमें ज़रूरी क्या है, उसके पीछे कॉजेटिव जो फैक्टर है उसको रिमूव करना। और ज़्यादातर केसेस के अंदर High Blood Pressure and diabetes दोनों ही रिस्पॉन्सिबल मिलते हैं मैक्सिमम पेशेंट्स के अंदर। तो हमें क्या ध्यान रखना है, अगर मान लीजिए आप paralysis से अभी भी सफ़र कर रहे हैं, आप कम्प्लीटली बेड रिडन हो, तो आपको अपने बीपी शुगर को कंट्रोल करना तो, तो भी ज़रूरी है, चाहे आप मेडिकेशंस के थ्रू कर रहे हो अपनी, चाहे आपकी diet हो। तो डेली हमें क्या करना है, हमें बीपी और शुगर की डेली मॉनिटरिंग करना ज़रूरी है। आपकी डेली बीपी की 3 से 4 बार की रीडिंग्स, जिसमें आपका डायस्टोलिक जो नीचे वाला बीपी है 80, 82, 85 इसकी के आसपास रहना चाहिए, इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए। अगर ये मेंटेन हो रहा है तो आप अपनी diet में सॉल्ट का इंटेक कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको सॉल्ट का बहुत ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में सॉल्ट नहीं लेना है। उसमें भी हम सेंधा नमक यूज़ करेंगे और वो भी बहुत लाइट क्वांटिटी में, just a pinch of salt in every meal. बस आपको हल्का सा फ्लेवर आ रहा है लेकिन तेज़ नहीं लग रहा है। किसी भी फ्रूट पे, सैलड पे आप ऊपर से कच्चा नमक डालकर नहीं खाएंगे, कोई भी अचार चटनी आप नहीं खाएंगे, कोई भी प्रोसेस्ड फूड आप नहीं खाएंगे, क्योंकि उनको लंबा टाइम तक स्टे करवाने के लिए उसमें एडेड सॉल्ट्स बहुत ज़्यादा रहते हैं, ताकि चीज़ें ख़राब ना हो, बैक्टीरिया या कोई फंगस की ग्रोथ ना हो। तो हमें क्या ध्यान रखना है, ऐसे फूड आइटम्स का इंटेक नहीं करना है।
डेली अपनी बीपी की चार्टिंग करनी है। अगर आप कोई बीपी की मेडिकेशंस पे ऑलरेडी हैं तो आपको कभी भी उन्हें स्किप नहीं करना है, टाइमली उसको लेना है, रेगुलर बेसिस पे उसको लेते हुए आपको बीपी की रीडिंग्स मॉनिटर ज़रूर करनी है। कई बार क्या होता है, पेशेंट बहुत लंबे टाइम तक बीपी की मेडिसिन खा रहे होते हैं, उन्हें लग रहा है कि हम दवाई खा रहे हैं तो हम ठीक हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो मेडिकेशन लेने के बावजूद भी जिन्हें stroke हो जाता है, क्योंकि अचानक से उनका बीपी शूटअप किया। वो इसलिए किया क्योंकि हम डेली उसको मॉनिटर नहीं कर रहे हैं। अब कोई मेडिसिन आपको डॉक्टर ने 10 साल पहले लगा दी थी, आप उसे कंटिन्यू कर रहे हो बिना बीपी की रीडिंग लिए, तो गलती किसकी है? आपकी, क्योंकि आप प्रॉपर मॉनिटरिंग नहीं कर रहे हो। तो आपको डेली मॉनिटरिंग करनी है। अगर आपकी मेडिसिन से भी आपका बीपी कंट्रोल नहीं हो रहा है तो अपने डाइटरी चेंजेस लाने हैं, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस स्टार्ट करनी है। पेशेंट अगर बेड रिडन अब नहीं है, थोड़ा बहुत चल सकता है paralysis का पेशेंट, तो उसको डेली वॉक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली वॉक करने से बेनिफिट क्या होगा? बीपी शुगर भी कंट्रोल होगा, साथ के साथ जो आपके मसल्स है उनकी स्ट्रेंथनिंग होनी स्टार्ट होगी, क्योंकि आप जितना बैठे रहोगे उतने आपके मसल्स वीक होते चले जाएंगे, अट्रॉफी की तरफ जाएंगे। तो एक हेल्दी डाइट रखना इंपॉर्टेंट है, साथ के साथ बीपी शुगर की मॉनिटरिंग रखना इंपॉर्टेंट है। अगर आप बीपी या शुगर के पेशेंट ऑलरेडी हैं तो हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। ब्लड प्रेशर के अंदर तो मैंने आपको बता दिया, सॉल्ट का ध्यान रखना है, आपके प्रिजर्व प्रिजर्व फूड आइटम्स का इंटेक नहीं करना है। अगर आप डायबिटीज़ से सफ़र कर रहे हैं तो आपको डेली मॉनिटरिंग करनी है। इंसुलिन अगर आप ले रहे हो तो हमेशा ग्लूकोमीटर पे शुगर चेक करने के बाद आप उसको लोगे, ताकि आप अचानक से हाइपोग्लाइसीमिया में नहीं जा रहे हो। मील्स आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। अब पेशेंट paralysis का होता है, उसे भूख कम लगती है क्योंकि इतनी मोबिलिटी नहीं है, तो आपको लाइट डाइट चाहे लो, light protein, easy to digest, but protein अच्छे से बॉडी को मिल भी रहा है, ईजीली पच भी रहा है, और साथ के साथ आप अपनी मील्स को स्किप नहीं कर रहे हो। क्योंकि जितने भी शुगर के पेशेंट हैं वो कभी-कभार क्या करते हैं, शुगर मैनेज करने के लिए खाना खाना स्किप करना स्टार्ट करते हैं। अगर हम खाना खाएंगे ही नहीं तो हमारी शुगर बढ़ेगी ही नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होता। आपका मेटाबॉलिज्म हैम्पर होने लगता है, आपको इंडाइजेशन कॉज होने लगता है, और जब आपकी शुगर बढ़ती है अचानक से शूटअप कर जाती है। तो ऐसी गलती हमें नहीं करनी। रेगुलर फ्रीक्वेंट मील्स रहेंगी हमारी, टू टू आवरली आप रख सकते हो। लाइट मील्स रखिए, अगर आपको लगता है कि मैं आसानी से पचा नहीं पा रहा हूँ, हल्का खाना खाइए। आप दाल में लाइट प्रोटीन ले सकते हो, मूंग की दाल ले लीजिए, एग वाइट खा सकते हो। कुछ लोगों को एग वाइट अगर डाइजेस्ट नहीं हो रहा है तो आप दलिया ले लीजिए, फाइबर अपनी डाइट में ऐड कीजिए। सैलड्स आप कच्चे नहीं खाएंगे, आप हल्का सा उन्हें सौटे या स्टीम करके खाएंगे ताकि आपकी बॉडी उसको ईजिली डाइजेस्ट कर पाए।
और अपनी बीपी शुगर की चार्टिंग डेली बेसिस पे करेंगे। अपने जो भी डायबिटोलॉजिस्ट हैं या आपकी बीपी की मेडिसिन जो भी फिजिशियन सेट कर रहे हैं, उनसे आपको रेगुलर इंटरवल्स पे अपना फॉलोअप रखना ज़रूरी है। मान लीजिए अगर वो आपको फॉलोअप में बुलाते हैं तो वो फॉलोअप आपको मिस नहीं करना है। एवरी मंथली या मंथली बेसिस पे है या फिफ्टीन डेज़ पे जब भी रिव्यू करने के लिए बोलेंगे, अगर आप जा नहीं पा रहे हैं आप ऑनलाइन कंसल्टेशन ले सकते हैं, बट आपने मिस नहीं करना है किसी भी कारण से, क्योंकि आपकी ये छोटी सी नेग्लिजेंस बहुत भारी साबित पड़ सकती है। एक बार आप ऑलरेडी सफ़र कर चुके हो, अगर आपको Paralysis हो चुका है, दोबारा होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो हमें क्या ध्यान रखना है, अपनी जो पॉजिटिव फैक्टर्स हैं उन पे वर्क करते चले जाना है, चाहे हाई कोलेस्ट्रॉल ही क्यों ना हो। अपनी डाइट में हम ऐसे फूड आइटम्स रखेंगे जो आपकी बॉडी को स्ट्रेंथ भी दे और आपकी बॉडी में फ़ैट को बढ़ाए बिना। उसके अंदर अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप फ़िश का इंटेक बढ़ा सकते हैं। फ़िश को आप फ्राइड फॉर्म में नहीं खाओगे, ग्रिल्ड फॉर्म में ले सकते हो, फ़िश करी बनवा सकते हो, लेकिन उसको तलना नहीं है, बेक्ड फॉर्म में खा लीजिए, क्योंकि फ़िश के अंदर बहुत हेल्दी फैटी एसिड्स होते हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स, जो आपके गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाते हुए आपकी बॉडी में फ़ैट को बढ़ने नहीं देता और बॉडी को स्ट्रेंथ देता है। तो हमें क्या करना है, अपनी डाइट में इन चीज़ों को हम ऐड ऑन कर सकते हैं। जो पेशेंट्स नॉनवेज नहीं खाते हैं वो अपनी डाइट के अंदर पल्सेस की अमाउंट अच्छे से लेंगे। स्प्राउट्स आप ले सकते हैं, लेकिन स्टीम्ड रॉ फॉर्म में नहीं खाने हैं, क्योंकि रॉ फॉर्म में आपका पेट उसको डाइजेस्ट अच्छे से नहीं कर पाएगा, लूज मोशन होगा, क्योंकि आप अच्छे से मोबिलिटी अभी आपकी बॉडी में नहीं है, आप इतने अच्छे से एक्सरसाइजेज नहीं कर रहे हो, नॉर्मल एक्टिविटीज़ ज़्यादा नहीं कर रहे हो। मैं ये बात कर रही हूँ Paralysis patient के लिए। आप खाने के अंदर दलिया, ओट्स, फाइबर जितना भी आपकी डाइट में है, फ्रूट्स ऐड ऑन कर सकते हैं। खट्टे फल कुछ टाइम के लिए आपको नहीं खाने हैं जब तक आप SRIAAS की मेडिकेशन पे हैं। एक बार आप रिकवर कर जाते हैं और आपकी मेडिसिन यहाँ से बंद हो जाती हैं, फिर आप अपनी डाइट में सिट्रस फ्रूट्स ऐड ऑन कर सकते हैं, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी को भी ये बूस्टअप करते हैं, साथ के साथ आपके कोलेस्ट्रॉल को लोअर डाउन करने में हेल्प करते हैं। बस जब तक हमारा ट्रीटमेंट चल रहा है तब तक आपको उस चीज़ का ध्यान रखना है, सिट्रस फ्रूट्स नहीं लेने। उसके बाद आप स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि जो पेशेंट्स डायबिटिक है उन्हें ज़्यादा मीठे फ्रूट्स नहीं देने होते, तो वो सिट्रस फ्रूट्स ईजिली ले सकते हैं या सैलेड्स इजीली खा सकते हैं। आप सूप्स बनवा लीजिए, मशरूम का सूप बनवा लीजिए, वेजिटेबल्स का सूप बनवा लीजिए, या आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो चिकन सूप पी सकते हैं। वो अगर आप सब अपनी डाइट के अंदर ऐड ऑन करते हो तो आपकी बॉडी में स्ट्रेंथ भी आती चली जाती है और आपकी बॉडी एक्टिव फील करना स्टार्ट करती है। तो बीपी शुगर की मैनेजमेंट करने के लिए हमें क्या ध्यान रखना है, बेसिकली अपनी डाइट और लाइफस्टाइल। शुगर के जितने भी पेशेंट्स हैं उनको अपनी डाइट के अंदर कार्बोहाइड्रेट्स का इंटेक नहीं करना है, जैसे आपके राइस है, चावल है, शकरकंदी है, ये सारे आइटम्स के अंदर स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है और आपकी बॉडी उसको प्रोसेस नहीं कर पाती क्योंकि इंसुलिन अच्छे से बन नहीं रहा आपके पैनक्रियाज में। अब अगर हम बहुत सारे ऐसे फूड आइटम्स का इंटेक करते रहेंगे, दवाइयाँ भी खाते रहेंगे, तो भी हमारी शुगर कंट्रोल नहीं हो पाती। तो जितने भी डायबिटिक पेशेंट्स हैं उनको ध्यान क्या रखना है, अपनी मील्स को कभी स्किप नहीं करना है, छोटी छोटी मील्स अपनी लेते रहेंगे, फ्रीक्वेंट लेते रहेंगे, ओवर ईटिंग नहीं करना, क्योंकि अगर आप ओवर ईटिंग भी करते हो तो हमारी बॉडी को, हमारी पैनक्रियाज को, हमारे लिवर को बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है उसको, उन फूड आइटम्स को प्रोसेस करने में। अब डाइजेशन हमारा ऑलरेडी डिस्टर्ब रहता है क्योंकि हम इतने मोबाइल नहीं हैं, हम चल फिर नहीं पा रहे हैं, तो उस कंडीशन में आपके बीपी शुगर बढ़ते चले जाते हैं। Once the patient is not bed ridden, एक बार वो चलना फिरना स्टार्ट करता है तो उसको डेली एक्सरसाइज करना इंपॉर्टेंट है। वॉक आपके लिए सबसे बेस्ट एक ऐसा फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज है जो आपको Paralysis जैसी बीमारी से फाइट करने में भी मदद करेगा, प्लस और किसी भी बीमारी, चाहे आपके हार्ट डिजीजेज है, चाहे आपका बीपी है, शुगर है, कोई भी परेशानी है, उसको फाइट करने में मदद करेगा। तो खाना खाने के बाद अपने हंड्रेड स्टेप्स वॉक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। खाना खाने के बाद एकदम आपको सोना नहीं है, खाना खाने के बाद एकदम से पानी नहीं पीना है, बीच बीच में आप खाने के बीच में सिपिंग कर सकते हैं। कुछ छोटी छोटी टिप्स, छोटे छोटे प्रिकॉशंस का अगर हम ध्यान रखते हैं तो हमारे बीपी, शुगर, चाहे कोई भी बीमारी हम उससे लड़ सकते हैं। इवन Paralysis से हम रिकवर कर जाते हैं। बट हमें अपना रेगुलर जो रेजिमेन है उसको फॉलो करना ज़रूरी है और रेगुलरली जो एक्टिविटीज़ हमें ऑप्ट करने के लिए कहा जाता है वो अपनी रूटीन में हमें लाना पड़ता है। इनिशियली आपको मुश्किल लगता है, कोई बात नहीं, बट धीरे धीरे आप उसको ऑप्ट करके आपकी वो हैबिट बन जाएगी। जैसे हमें डेली खाना खाने और सोने की हैबिट होती है, वैसे हमें एक्सरसाइज की हैबिट भी पड़ जाती है। जब आप छोड़ोगे, जिस दिन नहीं करोगे, उस दिन आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा लेथार्जी महसूस होगी, बट जिस दिन आप अच्छे से एक्सरसाइज करोगे तो आप एक्टिव फील करोगे। तो जितने भी हमारे Paralysis के पेशेंट हैं उनको धीरे धीरे अपनी रूटीन में वापस आना है, रिकवर करना है, अपने बीपी शुगर का ध्यान रखना है, चार्टिंग ज़रूर कीजिए, मॉनिटरिंग ज़रूर कीजिए, अपनी मेडिसिन मिस नहीं करनी। मेन आपको ध्यान रखना है अपनी डाइट से। डाइट में ऐसा कुछ नहीं लेना जो आपके बीपी शुगर को शूटअप करवाए, और इस तरीके का हेल्दी डाइट लेना है जो आपकी बॉडी को स्ट्रेंथ भी दे। ऐसा नहीं कि सिर्फ हम बॉइल्ड फूड ही खा रहे हैं, क्योंकि उससे आपकी बॉडी में फिर वीकनेस महसूस होने लगेगी। आप अच्छा फूड लीजिए, अपना हेल्दी प्रोटीन लीजिए, लेकिन आपको फ्राइड फॉर्म में नहीं खाना, सॉल्ट का इंटेक लिमिटेड रहेगा, शुगर का इंटेक नहीं करना है, एडेड शुगर का। आप सैलड्स खाइए, आप फ्रूट्स खा सकते हैं अपनी शुगर वैल्यूज़ को चेक करते हुए।
गुआवा है, पपाया है, एप्पल है, अकॉर्डिंगली आपकी जितनी शुगर वैल्यूज़ है उसके अकॉर्डिंग आप 150 ग्राम पर डे की सर्विंग आप ले सकते हैं, तो उतना अलाउड होता है पेशेंट को। हमें बस अवेयर होना ज़रूरी है अपनी बीमारियों को लेकर, कोई भी नेग्लिजेंस नहीं शो करनी, कोई भी बहाने नहीं बनाने हैं। हमारे पास बीपी की शुगर की मशीन नहीं है इसलिए चेक नहीं करवा पाए, अब मशीन अपने पास रखिए, नहीं है आसपास डॉक्टर कोई ना कोई होगा, उस पर जाकर आप चार्टिंग कर सकते हैं। बस आपको एक विल की ज़रूरत है। तो आपके बहाने अब कोई नहीं होने चाहिए, बट हमें एक्ट करना है इन चीज़ों पे, ताकि जो बीमारी आप ऑलरेडी जिससे सफ़र कर रहे हो वो इन फ्यूचर आपको दोबारा ना हो। क्योंकि अगर पॉजिटिव फैक्टर को आप रिमूव नहीं करोगे, बीपी शुगर को अभी भी कंट्रोल में नहीं करोगे, तो आप लिखवा के ले जी ले लीजिए, आपको दोबारा stroke होगा ही होगा, क्योंकि हम इन फैक्टर्स को रिमूव नहीं कर रहे हैं जिनकी वजह से हमें पहले परेशानी हुई है। तो रूट कॉज पे वर्क करना बहुत इंपॉर्टेंट है। श्रेयास में जब भी आप आते हो, हमारे टीम ऑफ डॉक्टर से मिलते हो, सबसे पहले हम इसी पे वर्क करना स्टार्ट करते हैं। आपका बीपी शुगर मैनेजमेंट है, आपकी एक्सरसाइजेज है, आपकी डाइट है, इन सब पे कलेक्टिवली वर्क करते हुए एक paralysis के पेशेंट को रिकवर करवाया जाता है। क्योंकि एक बार हमने आपको रिकवर करवा दिया, लेकिन इन फ्यूचर हम अगर आपको अवेयर नहीं करवाएंगे इन चीज़ों के बारे में जिसकी वजह से आपको ऑलरेडी परेशानी हुई है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि दोबारा आप इस बीमारी से सफ़र कर सकते हैं। तो मैं कभी भी नहीं चाहूँगी कि एक पेशेंट जिसको मैंने कम्प्लीटली रिकवर करवा दिया है वो दोबारा से इस बीमारी के अंदर जा रहा है, दोबारा इस बीमारी को फेस कर रहा है। तो हमें क्या ध्यान रखना है, इन कंडीशंस को समझते हुए एक्ट करना है और अवेयर रहना है। I hope ये वीडियो आपको मदद करेगी अपनी कंडीशन को समझने में, क्या-क्या चेंजेस आपको लाइफ के अंदर करने हैं, क्या लाइफस्टाइल फॉलो करना है। अगर आपके माइंड में फिर भी कोई डाउट्स रह जाते हैं अपनी कंडीशन को लेकर, अपने सिम्टम्स को लेकर, अपनी बीमारी को लेकर, अपनी डाइट को लेकर, तो नीचे दिए हुए नंबर्स पर आप हमारी टीम ऑफ डॉक्टर से बात कर सकते हैं। अपनी कंडीशन को एक्सप्लेन करते हुए आपका पूरा लाइन ऑफ ट्रीटमेंट प्लान किया जाएगा। क्योंकि एक बार अगर आप रिकवर हो भी गए इस बीमारी से, अगर आप पॉजिटिव फैक्टर से दूर नहीं रहेंगे, उन पे वर्क नहीं करेंगे, तो आपको stroke होने के चांसेस बहुत ज़्यादा आगे चलकर बने रह सकते हैं। अपनी बीमारी के बारे में अवेयर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो I hope ये वीडियो आपको हेल्प करेगी उसी कंडीशन को समझने में, उन फैक्टर्स को समझने में, ताकि आप गलती बार-बार ना करें और इस बीमारी से दूर रहें। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियोस में, जहां मैं लेकर आऊँगी बहुत सी ऐसी टिप्स जो आपको मदद करेंगे paralysis से रिकवर करवाने में। तब तक के लिए आप अपना खास ध्यान रखिए। Take care.
आप चाहें तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपनी रिपोर्ट शेयर कर सकते हैं और पा सकते हैं फ्री कंसल्टेशन सीधे हमारे एक्सपर्ट से।